नमस्कार मैं हूं मनीच दानियोस में आप सभी का स्वागत है हाली में की गई लेवरेटे ट्रेस से पता चला है कि अंडवान के चार बड़े ड्रिंकिंग मिन्राल वाटर के जो दो लिटर्स के बोटल है उन सब में अधिक मात्रा में नाइट्रेट और ब्रोमेट पाया गया है सुत्रो कैनुसार ये चार कंपनिया यानि किंग फिशर, एन्वा, एक्जैटिक, ब्लू और आरियन एक्वा जिनके दो लिटर्स के बोटल बजार में उपलब है इन सभी में जरुष से भी बहुत ज़ादा मात्रा में ब्रोमेट और नाइट्रेट पाया गया है हेल्थ स्केशलिष्ट का ये कहना है कि अधिक मात्रा में नाइट्रेट और प्रोमेट होनी की वज़े से किसी भी इनसान को बहुत सारी जानलेवा बिमारिया हो सकती है जैसे कि लंग्स कैंसर, नर्वसनस, जैसे और भी कई बिमारिया खासकर घर्गवदी माओं के लिए ये पैकेश वाटर बहुत ही जानलेवा साबित हो सकता है और सिर्फ माओं के लिए नहीं, शिशु के लिए भी खतरना हो सकता है जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, अगर वो पैकेश ड्रिंकिंग वाटर पीते हैं जिससे अधिक मात्रा में नाइटरेट है, तो उस बच्चे को सीरियस हेल्थ इशूस हो सकते हैं और वो भी ऑक्सेजन की कमी की वज़े से इस विमारी को मेडिकल टम्स में मेथिमोगलोबिमेनिया या ब्लू बेबी सिंड्रों के नाम से भी जाना चाता है साइंटिस्ट का ये कहना है कि डाइडिया इस विमारी को और भी खतरनाग बना सकती है जो बच्चे 6 महिने के हैं जिनको बेबी फीडिंग बोटर्स में पानी दिया जाता है अगर उस पानी में नाइट्रेट जादा है तो मितमोगलोबिमेनिया होने के चांसस जादा है में स्किन कलर ब्लूइश हो जाता है और इसका अंजान बदन में कमजोरी या जान भी जा सकती है इसकी सिंटम्स हैं ब्लड ट्रेशर लो होना, हार्ट रेट बढ़ना, सर में दर्थ होना, उल्टियां होना और ऐसे कई अन्य लक्षट हो सकते हैं हमारे तरफ से सभी पैकेज ड्रिंकिंग वर्टर कमपनियों से ये अनुरोध है कि वो अपने पानी का नियमन चांच करवाए और लोगों के जान के साथ ना खेले और अपने बोटल्स की जांच करवाते रहे हम किसी भी कमपनी पे आरोप नहीं लागाते लेकिन अपने कॉलिटी पर जरूर ध्यान करे और मेंटेन रखे आज के लिए बस इतना ही कलफर मिले के नए खबरों के साथ तब तक के लिए मैं मनीश आपसे विदा चाहूंगा नमस्कार